Realme, Realme X7 and Realme X7 Pro दोनों स्मार्टफोन आ रहा है फोर्थ ऑफ फरवरी को इंडिया में थ्रू फ्लिपकार्ट, और ये स्मार्टफोन मैं भी खरीदूंगा और एज यूजुअल मेरा ऑनेस्ट रिव्यू भी आपके साथ शेयर करूंगा। पर उससे पहले आज कुछ मन किया Realme X7 के कुछ अच्छे फीचर्स आपके साथ शेयर करने के लिए, ताकि आप जान जाओ लॉन्च डेट से पहले कि आपके जो फुलफिल ये कर रहा है आपका रिक्वायरमेंट्स, वो जरूर आप देखिएगा। और इसके साथ कुछ कॉन्स भी आपके साथ शेयर करने वाला हूं। चलिए, मेरा नाम है एज यूजुअल सुमन, चलून शुरू करा जाए। Realme X7 का प्राइस जो निकल के आया है, Realme X7 Pro का जो प्राइस निकल के आया है, भाई ऑफिशियली नहीं पर ये लीक्स हैं और लीक को लेके हमें चलना होता है। नाइनटीन थाउजेंड ट्रिपल नाइन पे Realme X7 आपको देखने को मिल सकता है और ये base variant. Realme X7 Pro twenty four thousand triple nine पे और ये भी होगा इसका बेस वेरिएंट। देखते हैं Realme कौन से प्राइस में इन दोनों स्मार्टफोन को भारत में लॉन्च करता है। चलिए Realme X7, Realme X7 का जो पहला गुण है इस फोन का वो है इसका डिजाइन। भैया डिजाइन कुछ अलग तरीका का है और इससे पहले Realme का जो भी फोन आया था इतने रंग बिरंगी कलर के साथ नहीं आया था, और इसीलिए इस फोन में आपको ग्लॉसी फिनिशिंग के साथ कुछ मल्टीपल कलर्स मिल जाएगा जो आपको होली का याद जरूर दिया, दिलाएगा। तो ये फोन का जो डिजाइन है, कैमरा जो शेप है, वो भी मुझे काफी पसंद आया और ये थोड़ा सा इन हैंड फील भी आपको अच्छा देगा। क्या आप मेरे साथ सहमत करते हो? एक लाइक जरूर दीजिएगा। दूसरा है इसका डिस्प्ले। अब इस फोन का 6.4 इंचेस का जो डिस्प्ले मिलता है विद पंच होल, इसमें आपको सुपर एमोलेड पैनल मिलता है। भैया इस प्राइस रेंज में मुझे काफी गजब का लगा और 600 नीट्स का ब्राइटनेस भी आपको मिलता है, वो भी इस फोन का खास है। अब इसका जो बेजल्स अगर आप देखोगे तो वो भी काफी कम है। एच डी आर टेन का सपोर्ट, वाइडवाइन एल वन का सपोर्ट, ये सब मिला के इस फोन के डिस्प्ले को एक अलग लेवल पे ले जाता है। तो ये हुआ इसका दूसरा exciting features. Number three, obviously processor. इस फोन में मीडियाटेक का प्रोसेसर दिया गया है। As usual from the very beginning मुझे मीडियाटेक का प्रोसेसर उतना अच्छा नहीं लगता है क्योंकि कुछ एक्सपीरियंस ही खराब रहा है, पर अब मीडियाटेक बहुत ज्यादा इंप्रूव किया है खुद को और इसमें मीडियाटेक का डायमेंसिटी 800U जो सेवन एन एम टेक्नोलॉजी पे यहाँ पे आपको मिलेगा और ये चिपसेट एक फाइव जी चिपसेट है, तो इस प्राइस रेंज में फाइव जी भी आपको मिल रहा है। अब ये जो फाइव जी एयरटेल ने काफी गजब का काम कर दिया क्योंकि हैदराबाद पे ऑलरेडी फाइव जी का टेस्टिंग स्टार्ट हो चुका है, बहुत सारे लोग इसको यूज भी कर रहे हैं। तो फाइव जी एक अलग सा फीचर आपको जरूर प्रोवाइड करेगा और ये फ्यूचरिस्टिक फोन होगा। तो ट्वेंटी थाउजेंड के नीचे में फाइव जी स्मार्टफोन, वो भी एक गजब का प्रोसेसर के साथ, और ये जो प्रोसेसर वो सेवन सिक्सटी फाइव से भाई काफी अच्छा होगा या सेम टू सेम होगा।
और डे टू डे यूसेज में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और नंबर फोर में आता है इस फोन का कैमरा, 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, ये काफी अच्छा काम किया है। पर इसके साथ जो 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो, वो कुछ खास नहीं लगा, क्योंकि अब Realme को एटलीस्ट 12 या 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड देना चाहिए था, क्योंकि Mi 10i भी ऑलरेडी अवेलेबल है विथ 108 मेगापिक्सल कैमरा। पर इसमें आपको मैक्रो अगर ना दिया गया होता और भी अच्छा होता, भाई एक डेप्थ सेंसर ही देते। दो डेप्थ सेंसर ना होने के लिए कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगा, क्योंकि वो सॉफ्टवेयर की मदद से आपको पोर्ट्रेट इफेक्ट जरूर देगा। और इसमें आपको 16 मेगापिक्सल का एक सेल्फी कैमरा मिलता है, तो इसमें भी थोड़ा सा डाउनग्रेड किया गया है, नॉट 32। अब 32 से 16 मेगापिक्सल का जो सेल्फी कैमरा होता है Realme का, वो काफी गजब का काम करता है, इससे पहले हमने देखा है। तो यहां पे आपको पोर्ट्रेट इफेक्ट या पोर्ट्रेट मोड पे वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन भी मिल जाएगा, तो काफी अच्छा है। और ये इसका कॉन्स भी है। अब नेक्स्ट जो है इसका बैटरी, 4300 एमएच बैटरी मिलता है और इसी के साथ 50 वॉट का फास्ट चार्जर सुपर वुक, जो 18 मिनट्स पे लगभग आपको 15 मिनट 50% तक चार्ज करके देगा, तो ये काफी बढ़िया लगा, ये इसका प्रॉज है। अब इस फोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिलता है। आप जानते हो सैमसंग के जो फोन होता है उसमें आपको सुपर एमोलेड तो मिलता है, पर इन डिस्प्ले नहीं मिलता है। एम सीरीज पर इस प्राइस रेंज में यहाँ पे आपको मिल रहा है, तो ये काफी गजब का है। इस फोन में आपको और एक चीज बेहतर मिलता है और वो है इसका इन हैंड फिल, जो अच्छा नहीं मिलेगा वो क्या, जैसे आपको 3.5 एम जैक इस पे नहीं मिलेगा। अब 2021 में ये हर एक लोगों का भाई रिक्वायरमेंट्स है, भाई विदाउट 3.5 एम जैक बहुत प्रॉब्लम होता है। दो, आप में से बहुत सारे लोग ये भी कहोगे भाई 3.5 एम जैक नहीं लगेगा, ब्लूटूथ है ना भाई, उससे बैटरी भी तो जल्दी ड्रेन होता है, ये भी आपको सोचना चाहिए। और ये मिड रेंज में आता है, ये जरूर ध्यान में रखिएगा। नंबर टू, इसमें आपको कोई भी माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट नहीं मिलता है, even it's not coming with hybrid SIM slot, so भूल जाओ, forget about the micro SD card. तो ये कॉन्स मुझे एक लगा है इस फोन में। तो ये था इस फोन का कुछ कॉन्स और एक्साइटिंग फीचर्स। अब आप कहो जो कॉन्स मैंने कहा है, क्या ये आपको ऐसा कहता है कि ये फोन ना खरीदो, या प्रॉज आपको उत्साहित करता है इस फोन को खरीदने के लिए? जरूर कमेंट्स करना। दो, मैं तो खरीदूंगा, अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू लेके आऊंगा और जो प्रैक्टिकल में होगा वो आपके साथ शेयर करूंगा। आज के लिए इतना ही था। वीडियो कहीं पे भी अगर अच्छा लगता है तो मुझे भी उत्साहित कीजिए और प्रेरणा दीजिए, आपसे प्रेरणा मिलता है। सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को पुश करके ऑल कर दीजिए और हो सके तो एक लाइक भाई के लिए छोड़ दीजिएगा। चलिए अगले वीडियो में बहुत जल्द आपके साथ मुलाकात होगा, तब तक के लिए धन्यवाद।